है सтобы कुए葉 रियल मी vot एसका प्रफीले में चार्जिंग प्रब्लिम इसमें 14 नहीं हो रहा है लेकिन इसका चार्जिंग वाल्ट्ट्रेस में पीसी और रा है ठीर भी चार्ज नहीं हो रा आपको देखाएगा अभी यहां पे देख लो मीटर में में पीसी में में 5.2 वोल्ट आ रहाए चार्जिंग वोल्ट 5.2 वोल्ट आ रहाए लेकिन चार्ज नहीं हो रहा है इसमें आपको आण करके भी देखाएगा अभी ठेक है यहां पे स्क्रीन में देख लो चार्ज नहीं हो रहा है ठेक है चार्जिंग प्रोब्लम तो इसको कैसे ठिक करना है मेरा यह वीडियो देख लो सहित आप लोगों कुछ आइडिया मिल जाए इसका चार्जिंग आइसी जिस टीना में रहता है उस टीना को अभी निकलना परेगा यहां पे देख लो चोटा वला जो टीना है इस टीना को निकलना परेगा अभी यह सब टीना टीजर से निकलना चाहिए ठेक है भाई यहां पर देख लो चार्जिंग आइसी बी क्यू टू फोर वन नाइन जीरो यह हो गया चार्जिंग आइसी अब इस चार्जिंग आइसी का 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 वॉल्टेज आ रहा है यह सब देखना है ठेक है का वॉल्टेजिंग वी आइसी बीजरो फार्जिंग आईसी उसे है यहा है कि छुटेजज़ में चार्जिंग आपी आफी जाए आधी आएसी अज़ो इस टीज़ वीज़ डिपना है पहले चार्जल लगा के चिक करना पड़ेगा यहां पे वोल्टेश आना चाहिए 5.2 जो इसमें नहीं आ रहा है और दूसरा आउटपुट एरिया में कोई पर भी वोल्टेश नहीं आ रहा है इन्पूट में देखेगा अभी इन्पूट में 5.2 वोल्ट आ रहा है यहां पे च्छोटा वला फिल्टर आईसी रहता है यहां तक भी आ रहा है फिल्टर आईसी में दूसरा साइट में फिल्टर आईसी के दूसरा साइट में वोल्टेश होना चाहिए 5.2 जो इसमें नहीं आ रहे ठीक है यहां पर देख सकता है यहां पर आना चाहिए यहां पर भी नहीं आ रहे तो इसके मतलब यह इसका जो चार्जिंग फिल्टर आइसी है छोटा ओला वह ऐसी खराब है उसको चेंज करना पड़ेगा आपको देखाएगा अभी कुन सा आइसी है यह जो छोटा ओला आइसी है यह ऐसी खराब है ठेक है दोबरा देख लो यह छोटा ओला आइसी को चेंज करना पड़ेगा नहीं तो जामपर करने शीव होगा मेरा पास है आइसी तो हम जांपर कर देगा छोड़ी शेंज कर देगा एटेन का आइसी लग जाएगा इसमें स्यामसंग एटेन का आइसी कर देगा एटेन का आइसी लग जाएगा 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 एटेन क झाल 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 चार्जिंग फिल्टर आईसी को चेंज कर दिया अभी चेक करना है कोई पर शॉट लगरा यह सब चेक करना है पर शॉट नहीं है नहीं है नहीं है कोई पर भी शॉट नहीं है तो अभी इसमें चार्ज चाजर लगा के चेक करेगा ठीक है अभी फोल्टेज कहां पर आ रहा है यह सब देखना है मेरा वीडियो अगर आप लोगों को थोड़ा सा अब आच्छा लागे तो इसको श्यार कीजिएगा यहां पर वोल्टेज आ गया 5.1 अभी यह 100% चार्ज होगा ठीक है पहले यहां पर वोल्टेज नहीं था इसका फिल्टर आइसे जो था वो खरब था चार्जिंग फिल्टर आइसे बैटरी तो 100% चार्ज है फिर भी आप लोगों को एक बार चेक करके देखाएगा यहां पर देखलो चार्जिंग फिल्टर हो गया यह मेरा विडियो अग्राइग्ण अच्छा लगे आप लोगों को थुरा साभी तो इसको लाइक शेर सब्सक्रेब पर देजिए का प्लीस झाल झाल झाल